यह विज्ञान में बहुते महत्वा पूर्न स्टर्लिंग इंजन हवे एकर डिजाइन सुबीर बाधुरी कही लिया हूँ और आप लोग देख सके नहीं जा कि एमें एगो लकड़ी को कोखा हुए और स्टर्लिंग इंजन का अलग अलग हिस्सा हुए आप लोग लकड़ा का कोखा देख सके नहीं जा जमें इगो इंजन लगई एक इंजन के दुगो नट वेल्ड के लिए जा और नट के लगई बिच में गोल बोर रिए खाली बोर हुए तब रहे दाय साइड के हिस्सा में हम लोग दिया रखा जा आग देवे खातिर यह आपन crank pot हवे, जैके हम लोग अब connecting rod लगा होते हैं, यह connecting rod लगाई लेके बाद एके छोड़ दे, अब एको लंबा piston ले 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 और उमें एको छोट displacer लगा ले, यह displacer M-seal से बनल हवे, पानी seal करे वाला M-seal से, अब लंबा piston या ट्यू, आप लोग heat sink के बीच में ज आपन जूलत भाईल crank rod उठाके, ओके displacer के तार में लगा ले, यही तरहें दूसर crank rod लेके, अपने crank shaft के 90 degree के कोण पे लगल भाईल हिस्चा पे लगाएं, और उकर दूसर छोड़ अपने piston ट्यूप पे लगा दे, उकरे तार पे, आप लोग देख सके निजा के तरहें, आइसन कईले के बाद आपन स्टरलिंग इंजन लगभग एक्दम तयार हगे, लेकिन आइसन assembly कईले के बाद चेक कर लें कि आपन piston घुमाईले के बाद सब mechanism अच्छा से काम करे ला, तार पिस्टन अच्छा से ही लेला, आइसन कईले के बाद हर जोड़ पे तनिसा तेड़ लाल लें ताकि उसमूट घुमे, पूरा तयार भाईले के बाद इंजन का दाएं साइड के दिया के उपर रख लें, ताकि उगरम हो जाए, गरम होते ही आप लोग फ़लाई विल के तनिसा घुमा लें, और आप लोग देखना कि इंजन काम करे ला, लाल वाला हिस्सा सेरा पूरजा तो अब लोग उसमा वाला इंजन होगे, गरम इंजन होगे, जब इंजन चले ला ता काम करद भेल भाईल अच्छा लगेला, और बहुत मजदा इंजन होगी, बच्चन के सिखायगा थी बहुत अच्छा प्रयोक लगे, अप लोग एकर हर पूर्जा काम करद झाल झाल